Hello friends, welcome to DMGS classes, this is Seema. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे NCERT geography की जो बुक हम लोग कर रहे थे उसका क्लास सेवेंथ का चैप्टर नंबर एट के बारे में, ठीक है। इसका नाम है मानव पर्यावरण अन्योन्यक्रिया उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्ण प्रदेश, ठीक है। ये चैप्टर का नाम है, इसको हमें आज अच्छे से समझना है। पहले डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो मेन पॉइंट्स है सबको डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे, ठीक है। इससे आपको क्या होगा, प्रैक्टिस हो जाएगी कि किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। बाकी ज़्यादा इसमें चैप्टर में कुछ है नहीं, समझने वाली चीज़ें हैं जो हम आपको अभी अच्छे से हम लोग डिस्कस करेंगे, उस दौरान आपको क्लियर हो जाएंगी, ओके। और जो लोग नए जुड़े हैं चैनल से उनसे बताना चाहेंगे कि इसी तरह से हम लोग class wise chapter wise preparation करते हुए आ रहे हैं। आप लोग प्लेलिस्ट में चले जाइए, जितने भी प्रीवियस जो वीडियोस अपलोड हुए हैं सारे आपको एक सीक्वेंस में लगे हुए मिल जाएंगे, ठीक है। और इसी तरह से आगे भी आपको वीडियोस मिलते रहें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। चलिए बस ध्यान से सुनते रहिए, समझते रहिए, बाकी ज़्यादा कुछ है नहीं इस चैप्टर में, बहुत सारी चीज़ें सेम ही हैं जो हम पढ़ चुके हैं पहले। चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। भूमध्य रेखा के 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिण के मध्य को भूमध्य रेखीय प्रदेश कहते हैं, ठीक है। भूमध्य रेखा कौन सी होती है, हम लोग पढ़ चुके हैं। जीरो डिग्री लाइन जो है भूमध्य रेखा कहलाती है, ठीक है। और इसके साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण मकर रेखा है, ठीक है, इतना हम जानते हैं। लेकिन यहाँ पे बात की गई है दस डिग्री उत्तर और दस डिग्री दक्षिण, ठीक है। ये है साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, और ये है साढ़े तेईस डिग्री। लेकिन अगर दस डिग्री और ये दस डिग्री, ठीक है, दस डिग्री उत्तर और दस डिग्री दक्षिण की अगर बात करेंगे तो ये वाली बेल्ट जो आप देख रहे हो, ये वाली बेल्ट कहलाती है भूमध्य रेखीय प्रदेश, ठीक है। साढ़े तेईस कर्क साढ़े तेईस मकर तक तो हम लोग क्या कह रहे थे, उष्ण कटिबंधीय प्रदेश, ठीक है, उष्ण कटिबंधीय प्रदेश कहा जाता है। लेकिन भूमध्य रेखीय प्रदेश किसे कहते हैं, तो दस डिग्री उत्तर और दस डिग्री दक्षिण। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अमेजन नदी भूमध्य रेखीय प्रदेश से होकर गुजरती है। तो भूमध्य रेखीय प्रदेश अभी हमने देख लिया, भूमध्य रेखीय प्रदेश क्या है, दस डिग्री उत्तर से लेकर के दस डिग्री दक्षिण के भाग को हम लोग भूमध्य रेखीय प्रदेश कहते हैं, ठीक है। इसी भूमध्य रेखीय प्रदेश से होकर के अमेजन नदी बहती है। महाद्वीप की बात करें तो दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में अमेजन नदी मिलती है, ठीक है, दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में है और ब्राजील देश से होकर के गुजरती है, ठीक है। और प्रवाह के आधार पर सबसे बड़ी नदी कही जाती है। किसके आधार पर? प्रवाह के आधार पर। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ऐसे अगर आपसे पूछा जाएगा कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो आप नील नदी को टिक करेंगे, लेकिन प्रवाह के आधार पर पूछा जाएगा तो कौन सी नदी है, अमेजन नदी, ठीक है। प्रवाह के आधार पर अभी बताएंगे। प्रवाह के आधार पर क्या होता है कि एक मुख्य नदी के साथ साथ कई सहायक नदियां आकर के जुड़ जाती हैं। उस पूरे क्षेत्र को मतलब सारी सहायक नदियों को जोड़ने के पश्चात इस पूरे क्षेत्र को, जितने क्षेत्र को सब कवर करती हैं सारी नदियां मिलकर के उस पूरे क्षेत्र को क्या कहते हैं, प्रवाह क्षेत्र कहते हैं। तो इस आधार पर अमेजन नदी सबसे बड़ी नदी है, ठीक है।
जिस स्थान पर कोई नदी किसी अन्य जलराशि में मिलती है उसे उस नदी का मुहाना कहते हैं। कोई नदी अगर जाकर के समुद्र में मिल रही है, जैसे ये तट रेखा है, यहाँ पे क्या है, ये पूरा समुद्र है, ठीक है। अब ये नदी यहाँ पर आकर समुद्र में गिरेगी तो इस, ये जो नदी समुद्र में गिरेगी तो ये जहाँ गिरेगी ना, ये वाला पॉइंट, इस पॉइंट को क्या कहा जाएगा, मुहाना कहा जाता है, ठीक है। किसी अन्य जलराशि में जब कोई नदी गिरती है तो उसने उसे क्या कहते हैं, उसे मुहाना कहते हैं, इसको याद रखिएगा। अमेजन नदी में बहुत सारी सहायक नदियां मिलकर अमेजन बेसिन का निर्माण करती हैं। देखो वही बात हो गई, जैसे ये है एक मुख्य नदी अमेजन नदी, ठीक है, ये एक अमेजन नदी मुख्य नदी है, इसके साथ सहायक नदियां कई सारी आकर के मिल जाती हैं दोनों तरफ से, ठीक है। तो क्या होता है, एक मुख्य नदी के अलावा सहायक नदियों का जो ये पूरा जलग्रहण क्षेत्र है ना, इस पूरे जलग्रहण क्षेत्र को क्या कहते हैं, बेसिन कहते हैं, ठीक है। इस पूरे जलग्रहण क्षेत्र को बेसिन कहते हैं। अमेजन नदी पश्चिम से निकल करके पूर्व में अटलांटिक महासागर में गिरती है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। पश्चिम में आप जानते हो दक्षिणी महाद्वीप में पश्चिम में कई पर्वत पर्वत श्रेणियां हैं, ठीक है। उस पर्वत श्रेणियां से अमेजन नदी निकलती है और कहाँ गिरती है, अटलांटिक महासागर में गिरती है, यानी पश्चिम से निकल करके पूर्व में अटलांटिक महासागर में गिरती है, ठीक है। जब छोटी छोटी नदियां किसी बड़ी नदी में मिलती हैं तो ये छोटी नदियां बड़ी नदी की सहायक नदियां कहलाती हैं। अभी हमने डिस्कस किया कि एक बड़ी नदी है, जब अन्य छोटी नदियां जो आकर के आपस में मिल जाती है, उस बड़ी नदी के अंदर मिल जाती हैं, उनको क्या कहा जाता है, मुख्य नदी की सहायक नदियां उन्हें कहा जाता है। जिस प्रकार से आपने देखा होगा गंगा नदी में कई सारी नदियां आकर के मिलती हैं, सोन, केन, बेतवा, चंबल, है ना, घाघरा, गोस, कोसी, गंडक, ये सारी नदियां जो हैं गंगा नदी की क्या है, सहायक नदियां कहलाती हैं, ठीक है। मुख्य नदी अपनी सहायक नदियों के साथ जिस क्षेत्र के पानी को बहाकर ले जाती है वह क्षेत्र मुख्य नदी का बेसिन अथवा जल संग्रहण क्षेत्र कहलाता है। बेसिन क्या है अभी हमने डिस्कस कर लिया। मुख्य नदी के साथ जो सहायक नदियां आकर के मिल रही हैं चारों तरफ से, दोनों तरफ से, उस जितना क्षेत्र सारी नदियां मिलकर के कवर करती हैं वो पूरा क्षेत्र बेसिन कहलाता है, ठीक है। और इसी क्षेत्र को क्या कहते हैं, जल संग्रहण क्षेत्र भी कहा जाता है। तो बेसिन आ जाए या जल संग्रहण क्षेत्र आ जाए, एक ही चीज़ है लगभग, ठीक है। चलो आगे देखो, अमेजन बेसिन भूमध्य रेखा के आसपास फैला है और यहाँ पूरे वर्ष गर्म तथा नम जलवायु रहती है। यहाँ लगभग प्रतिदिन बिना किसी पूर्व चेतावनी के वर्षा होती है। तो अमेजन नदी भूमध्य रेखा के आसपास फैला है, क्लियर है। और यहाँ पूरे वर्ष गर्म तथा नम जलवायु रहती है। भूमध्य रेखीय प्रदेश में यहाँ पर क्या होता है कि वर्ष भर गर्म और नम जलवायु रहती है। क्यों रहती है? क्योंकि आप जानते हैं कि भूमध्य रेखीय प्रदेश में क्या होता है, सूर्य की किरणें वर्ष भर सीधी पड़ती हैं, है ना। तो वर्ष भर सीधी पड़ने के कारण से यहाँ पे कोई मौसम परिवर्तन नहीं होता है, दिन रात बराबर होते हैं और इसी कारण से यहाँ पे बहुत गर्म जलवायु पाई जाती है। आर्द्र जलवायु क्यों पाई जाती है? क्योंकि गर्म जलवायु होने के कारण से ज़्यादा अधिक मात्रा में वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण होने के फलस्वरूप क्या होता है? संघनन की क्रिया होती है, उसके पश्चात वर्षा की क्रिया होती है, ठीक है। तो रोज ही यहाँ पे लगभग बारिश होती है, इसी वजह से नम जलवायु भी पाई जाती है। तो गर्म और नम दोनों प्रकार की जलवायु हमें भूमध्य रेखा के आसपास देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ लगभग रोज ही बिना चेतावनी के वर्षा होती है, बिल्कुल सही है। यहाँ का मौसम कैसा है? दिन और रात दोनों ही समय लगभग समान रूप से गर्म होता है और आर्द्र होता है। क्यों होता है? क्योंकि रात को भी बादल आकाश में छाए होने के कारण से वो जो गर्मी होती है वो बाहर नहीं निकल पाती और रात में भी हमें गर्मी और आर्द्रता महसूस होती है। आपने महसूस किया होगा कि जब आकाश में बादल छाए हुए होते हैं तब क्या होता है, जो धरातल की ऊष्मा होती है वो विकिरण द्वारा बाहर नहीं निकल पाती है, अंतरिक्ष में नहीं जा पाती है, इस कारण से हमें अधिक गर्मी महसूस होती है। वहीं जब आकाश साफ होता है, स्वच्छ होता है, उस समय क्या होता है, जो धरातल की ऊष्मा होती है वो विकिरण द्वारा बाहर चली जाती है और हमें क्या महसूस होता है, ठंडक महसूस होती है, है ना। तो यही अंतर है। यहाँ पर क्या है, हमेशा बादल बने रहते हैं, इसी कारण से यहाँ दिन और रात का मौसम लगभग एक जैसा ही रहता है, जिससे शरीर में क्या चिपचिपाहट जैसे महसूस होती रहती है, ठीक है। अमेजन बेसिन के वर्षा वनों में अत्यधिक वर्षा के कारण इतने सघन वन उगते हैं कि पत्तियों तथा शाखाओं से छत सी बन जाती है, ठीक है, जिससे जिसके कारण सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुंच पाता। तो यह इस पॉइंट को हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अमेजन जो बेसिन है वहाँ के वर्षा वन इतने सघन होते हैं क्योंकि रोज बारिश होती है, इसी कारण से वहाँ पर क्या सदाबहार वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा के आसपास पाए जाते हैं, हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके थे पिछले चैप्टर्स में, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो होते हैं कैसे होते हैं, काफी सघन होते हैं। इनके इसी सघनता के कारण से पत्तियों और शाखाओं की छत सी बन जाती है और सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुंच पाता। इसी कारण से छोटे जो पेड़ पौधे होते हैं, छोटे पौधे यहाँ पर नहीं पनप पाते हैं। क्यों? क्योंकि लंबे लंबे वृक्ष होते हैं जिन्हें जो कि क्या करते हैं, सूर्य की जो रोशनी होती है उनको नीचे नहीं आने देते। तो छोटे पौधों को पनपने की जगह नहीं मिल पाती है, सूर्य की रोशनी नहीं मिल पाती है। यहाँ पर सिर्फ छोटे पौधे वही उगते हैं जो कि छाया में विकसित होने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। छाया में जो पौधे पनप सकते हैं वही पौधे आपको नीचे छोटे पौधे मिलेंगे, ठीक है। अमेजन बेसिन के वर्षा वनों में ऑर्किड तथा ब्रोमेलाइट परजीवी पौधे उगते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। कौन कौन से? ऑर्किड और ब्रोमेलाइड परजीवी पौधे उगते हैं, ठीक है। ये दोनों नाम है, इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। अमेजन के वर्षा वनों में कौन कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं, इन पर भी एक नजर डालते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनमें से बनाए जा सकते हैं। तो पक्षी की अगर बात करें तो टूकन और गुंजन पक्षी, ठीक है, रंगीन पंखों वाले और बड़ी चोंच वाले पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है।
टूकन और गुंजन पक्षी को आपको ध्यान रखना है विशेष, ठीक है। जानवर हैं बंदर, स्लॉथ एवं चींटी खाने वाले टैपीर अमेजन के वर्षावनों में पाए जाते हैं। सरीसर्प, मगर, सांप, अजगर, एनाकोंडा, बोआ, ठीक है। ये एनाकोंडा सांप कहाँ पर पाया जाता है? अमेजन के वर्षावनों में पाए जाते हैं और ये इतने विशाल होते हैं कि ये मगर को भी खा सकते हैं, ठीक है। इतना विशाल ये सांप होता है एनाकोंडा कि मगर को भी अपना निवाला बना लेता है, ठीक है। और मत्स्य की अगर बात करें तो मांस खाने वाली पिरान्या नामक मछली, ठीक है, ये पिरान्या, इसको याद रखना, पिरान्या नामक मछली और अन्य मछलियां भी यहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। इतने सारे आपको ध्यान देने हैं। मुख्य फसलें अमेजन वर्षावनों में रहने वाले आदिवासियों की मुख्य फसलें क्या है? तो मेनियोक, टेपियोका, अनानास एवं शकरकंद, ठीक है, यहाँ के लोगों की मुख्य फसलें हैं। नकदी फसलें कौन कौन सी हैं? कॉफी, मक्का एवं कोको, ये नकदी फसलें उगाई जाती हैं। अमेजन बेसिन के लोग कृषि के लिए कर्तन एवं दहन कृषि पद्धति का प्रयोग करते हैं। अब ये कर्तन एवं दहन कृषि पद्धति क्या होती है, थोड़ा सा समझ लेते हैं। इस पद्धति में किसान पहले वृक्षों और झाड़ियों को काट करके भूमि साफ करते हैं, फिर इनको जला दिया जाता है, ठीक है, जिससे मिट्टी में पोषक तत्व मिल सके। फिर इस साफ भूमि पर कुछ वर्षों तक फसल पैदा की जाती है, ठीक है, कुछ वर्षों तक फसल पैदा की जाती है और जमीन के इस टुकड़े को बार-बार प्रयोग में लाने से मिट्टी में पोषक तत्वों का अभाव हो जाता है। जब मिट्टी में पोषक तत्व नहीं रह जाते हैं, फिर इस टुकड़े को छोड़ करके किसी दूसरे स्थान को पहले की तरह ही साफ किया जाता है। तो इसी जो कृषि पद्धति है, इसी कृषि पद्धति को हम लोग क्या कहते हैं, कर्तन एवं दहन कृषि पद्धति कहा जाता है, ठीक है। देखो मुख्य आहार इन लोगों के क्या होते हैं, मुख्य आहार की बात करें तो इनका मुख्य आहार होता है मिनियोक, ठीक है, मिनियोक होता है इनका मुख्य आहार, जिसे कसावा भी कहते हैं, मिनियोक या कसावा कहते हैं, इसको याद रखिएगा। या आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है, ठीक है। अमेजन बेसिन के लोग मधुमक्खी के छत्ते के आकार वाले छप्पर के घरों में रहते हैं। कैसे? मधुमक्खी के छत्ते के आकार वाले छप्पर बना करके रहते हैं, ठीक है। कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले अपार्टमेंट जैसे घरों में भी रहते हैं। अपार्टमेंट जैसे बड़े घर होते हैं जिन्हें क्या कहा जाता है, मलोका कहा जाता है। ये जो कुछ वर्ड्स आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, इनको आप याद रखिएगा। जैसे जो बड़े अपार्टमेंट वाले घर हैं इनको मलोका कहा जाता है, ठीक है। मुख्य आहार क्या है, मिनियोक है, जिसे कसावा भी कहा जाता है, ठीक है। इन सब पॉइंट जो वर्ड्स हैं इनको याद रखिएगा। तो मलोका किसे कहा जाता है, बड़े अपार्टमेंट वाले घरों को, जिनकी छत कैसी होती है, तीव्र ढलान वाली होती है, कुछ इस तरह से, ठीक है। इस तरह से घर बनाए जाते हैं तीव्र ढलान वाली छत के, जिन्हें मलोका कहा जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप की बात करते हैं। महा भारतीय महाद्वीप में गंगा तथा ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां मिलकर के गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन का निर्माण करती हैं। बेसिन क्या है आप समझ गए हैं, बेसिन क्या होता है, ठीक है। गंगा ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियां, यहाँ से गंगा आती है, यहाँ से ब्रह्मपुत्र आती है और इसकी कई सारी सहायक नदियां पाई जाती हैं, ठीक है। इस पूरे जलग्रहण क्षेत्र को क्या कहते हैं, बेसिन कहते हैं या फिर जल संग्रहण क्षेत्र कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की जलवायु मुख्यतः कैसी है? मानसूनी है। जलवायु आप जानते हो भारत की जो जलवायु है वो मानसूनी है। मानव प्रवास के लिए मैदानी क्षेत्र सबसे उपयुक्त है, इसलिए यहाँ अधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है, ठीक है। मानव कहाँ पर ज्यादा रहना पसंद करते हैं? मैदानी क्षेत्र में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, उपजाऊ भूमि इनको मिल जाती है कृषि कार्य करने के लिए, ठीक है। कई सारे रीजन होते हैं, लेकिन उसमें से मेन रीजन क्या है, यहाँ पे उपजाऊ भूमि मिल जाती है और जल की उपलब्धता अत्यधिक रहती है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। जनसंख्या घनत्व क्या होता है? एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या, ठीक है। एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या क्या कहलाती है? जनसंख्या घनत्व कहलाती है, ठीक है, ठीक है। और ये गंगा ब्रह्मपुत्र का जो बेसिन है, यहाँ पे उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है और जल की अत्यधिक उपलब्धता होने के कारण से यहाँ की मुख्य फसल की बात करें तो कौन सी यहाँ की मुख्य फसल है? तो धान यहाँ की प्रमुख फसल है। ऐसे तो कई सारी फसलें यहाँ पर उगाई जाती हैं, उपजाई जाती हैं, लेकिन धान जो है यहाँ की मुख्य फसल है, ठीक है, क्योंकि धान में पानी ज़्यादा लगता है और यहाँ पे जल की उपलब्धता काफ़ी अधिक है। नेक्स्ट है बिहार तथा असम राज्य में सिल्क के कीड़ों का संवर्धन कर सिल्क का उत्पादन किया जाता है। Again a very important point, Bihar और असम राज्य में सिल्क के कीड़ों का संवर्धन किया जाता है जिससे कि सिल्क उत्पादन किया जाता है, ठीक है। गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा क्षेत्र में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। क्वेश्चन बनता है मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं? कहाँ पाए जाते हैं? गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा क्षेत्र में, ठीक है। इन्हीं मैंग्रोव वनों को सुंदर वन के नाम से भी जाना जाता है। सुंदर वन सुना होगा आप लोगों ने नाम इसका, सुंदर वन मैंग्रोव वन ही होते हैं, ठीक है। इन्हीं मैंग्रोव वनों को सुंदर वन के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ, किसके डेल्टा है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टाई क्षेत्र में ये वन पाए जाते हैं। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी के अलवण जल में एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है जिसे स्थानीय भाषा में सुसु या अंधी डॉल्फिन कहा जाता है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लो कि जो अलवण जल, ठीक है, क्योंकि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का जो जल होता है अलवणीय होता है, ठीक है, साफ होता है। यहाँ पर क्या है, एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है जिसे स्थानीय भाषा में सुसु या फिर अंधी डॉल्फिन कहा जाता है, ठीक। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ठीक है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी के अलवण जल में एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है जिसे स्थानीय भाषा में सुसु या अंधी डॉल्फिन कहा जाता है, ठीक है। और इसकी उपस्थिति से जल की शुद्धता का पता चलता है, ठीक है। सुसु जहां अगर पाई जाएगी, अंधी डॉल्फिन जहां पाई जाएगी, वहां क्या पता चलेगा कि वो जो जल है वो शुद्ध है, इसका पता चलता है क्योंकि ये अलवणीय जल में ही पाई जाती है, ठीक है। लेकिन इनकी प्रजातियां अब तेजी से नष्ट हो रही हैं। कारण क्या है इनकी प्रजातियां नष्ट होने का? तो कारण है औद्योगिक रसायन और शहरों से निकलने वाली गंदगी जो कि नदियों में जाकर के मिल जाती है और इन जैसी प्रजातियों के लिए खतरा साबित होती है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, साफ जल में रहने वाले प्राणी होते हैं।
तो चैप्टर से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हमने यहाँ पे समझ लिया है, देख लिया है। अगर आपने ध्यान से सुन लिया है हर चीज़ को तो आप सारे जो क्वेश्चन हम आगे देखने वाले हैं सभी को बहुत आसानी से इजीली सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्नोत्तर को। तो पहला प्रश्न है हमारा, अमेजन नदी बेसिन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो तीन कथन यहाँ पर दिए गए हैं जिनमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन यहाँ पर सही है। ठीक है, फर्स्ट है, अमेजन नदी बेसिन भूमध्य रेखा के आसपास फैला है, जिस कारण यहाँ पूरे वर्ष गर्म तथा नम जलवायु रहती है। बिल्कुल सही है, अगर आपने पीछे ध्यान से सुना है तो आप जान गए होंगे कि ये जो कथन है बिल्कुल सही है। यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों ही ल-, समय लगभग समान रूप से गर्म तथा आर्द्र रहता है। ये कथन भी बिल्कुल सही है। इस प्रदेश में लगभग प्रतिदिन वर्षा होती है, वह भी बिना किसी पूर्व चेतावनी के। तो तीनों ही कथन जो यहाँ पर दिए गए हैं बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ठीक है, नेक्स्ट है, ऑर्किड एवं ब्रोमेलाइड जैसे परजीवी पौधे किस प्रकार के वन क्षेत्र में उगते हैं? ऑप्शन दिए गए हैं वर्षा वन, मानसूनी वन, भूमध्य सागरीय वन या शंकुधारी वन। तो ऑर्किड और ब्रोमेलाइड जैसे परजीवी कहाँ उगते हैं? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। ठीक है, तो वर्षा वन यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, अमेजन नदी द्रोणी के वर्षा वन के संदर्भ में मलोका किसे निरूपित करता है? मलोका, मैंने बहुत ही जोर देके आपको कहा था कि इस वर्ड को याद रखिएगा। अब बताइए मलोका किसे निरूपित करता है? ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पाए जाने वाले एक विशिष्ट प्रकार के जीव को, यहाँ के लोगों के प्रमुख खाद्य पदार्थ को, यहाँ के लोगों के द्वारा बनाए जाने वाले घरों को, यहाँ के लोगों के द्वारा अपनाई गई कृषि पद्धति को। तो, तो मलोका शब्द यहाँ पे किसे निरूपित करता है ये आपको बताना है। अगर आपने पीछे जो पिछले 20 मिनट से मैं बोल रही हूँ आपने ध्यान से सुना है तो इजीली आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल लोगे कि यहाँ के लोगों के द्वारा बनाए जाने वाले घरों को क्या कहते हैं? मलोका कहा जाता है। ठीक है, घरों को जो घर बड़े-बड़े अपार्टमेंट के रूप में बनाए जाते हैं उन्हें मलोका कहा जाता है। ठीक है, आगे देखो, भारत की कौन सी नदी के बेसिन में सुसु नामक डॉल्फिन पाई जाती है? तो कहाँ पाई जाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी घाटियों में, नदी बेसिन में। ठीक है, गंगा और ब्रह्मपुत्र यानी 1 और 2। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा क्या करेक्ट होगा? 1 और 2, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। लास्ट प्रश्न है आज का, कोलकाता किस नदी तट पर अवस्थित है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन आपके दिए गए हैं भागीरथी, कोसी, महानदी और हुगली। तो किस नदी के तट पर स्थित है कोलकाता? तो कोलकाता स्थित है हुगली नदी के तट पर। ठीक है, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट होगा, हुगली नदी के तट पर कोलकाता स्थित है, इसको याद रखिएगा। तो ये थे इस चैप्टर से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण फैक्ट्स, सभी महत्वपूर्ण बिंदु जिन्हें हमने डिस्कस किया, प्रैक्टिस के तौर पर क्वेश्चंस को भी सॉल्व किया। अब उम्मीद करते हैं कि चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अगर समझ में आ गया है, वीडियो यूजफुल लगी है तो लाइक ज़रूर किया करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि और भी भाई बहन जो है हमारे चैनल के साथ जुड़ सकें। ओके, चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.